जीवित चर्च का रहस्य जैसा कि एजरा की पुस्तर अध्याए एक उसकी पांच आयत में लिखा है तब यहुदा और बिन्यमीन के जितने पित्रों के घरानों के मुखे पुरिशों और याजकों और लेवियों का मन परमेशुर ने उभारा था कि जाकर यारुशलेम में यहुदा के भवन को बनाए वो सब उठ खड़े हुए मेरे पृइओ, अगर आप एक मसी है तो आप एक बीज है एक बोने वाला बीज बोने के लिए निकला बाईबल में लिखा है कि कुछ माग के किनारे गिरा, कुछ पत्रीली भूमिपर गिरा, कुछ जाडियों पर और कुछ अच्छी भूमिपर गिरा और कोई 30 गुन, 60 गुन और कोई 100 गुन फ़ल लेकर आया जो 100 गुन फ़ल लेकर आया और जो मात की किनारे गिरा क्या उन दोनों बीजों में कोई फ़र्ग था क्या गुणवत्ता का फर्क था नहीं, बोने वाले के हाथ में जो बीज था वो सब एक ही प्रकार का था पर स्थान माइने करता है कि पहला बीच कहां गिरा दूसरा बीच कहां गिरा तीसरा बीच कहां गिरा और चौथा बीच कहां गिरा हो सकता है कि आप 100% उत्तम वाले बीच हो पर सही स्थान पर ना होने के कारण शैतान आपको परेशान करे मेरे प्रियों आप कोई भी चर्च जाएं लेकिन याद रखें वो चर्च जीवित होने चाहिए कोई भी मिशन हो मिशन देखकर कभी चर्च मत जाएं आप में से एक बिजन ऐसा नहीं है जिसमें सो गुणा फन आने की शमता नहीं हो लेकिन अगर आप सही स्थान पर नहीं है तो आपकी शमता जो आपके अंदर है वो बाहर नहीं निकल सकती आपको सही बात समझ ली है कि अगर बारा साल की लहू बेहने वाली स्री बोलती काश परमेशुर यहां से निकलता तो मैं उसे चूकर चंगी हो जाती ऐसे ऐसे सो तरा के बहाने वो लगा सकती थी लेकिन उसने फैसला लिया कि जहां ये शमसी है वहां मैं चल कर जाओंगी और भील को चीर कर अपनी चंग्याई को लूँगी मेरे प्रीयों अभिशिक्त चर्च में आने के लिए आपको मूल्य आदा करना होता है क्योंकि इसका मूल्य मैं जानता हूँ मुझे अपने आत्मी पिता से मिलने के लिए कितने पिलेन बदलने पड़ते थे अभिशिक्त संक्तियों के लिए आप सुबह पाच बजे आते हैं, ये भी एक मूले हैं, क्योंकि शेतान जानता है कि ये एक उपजाओ भूमी है, जहां पर्मिशन लोगों के समस्याओं का समधान करता है, मैं अपने बढ़ाई नहीं कर रहा हूं, मैं हर एक जीवित चर्च की बढ़ाई कर रहा हूं, जो जी रविवार तो आ नहीं सकता, लेकिन वो एक जीवित चर्च को ढूड़े, शेतान रुकावट डालने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसको मालूम है कि सही स्थान पर जाने का मतलब क्या है, क्योंकि अगर आप सच में जीवित चर्च का हिस्सा हैं, तो आप आशिशित हैं, आ मुझे अभिशिक्त करके खड़ा करें, प्रभी येशु मसी के नाम में, आमीन, परमिशर आप सब को आज के वचन के उपर मनन करने के द्वारा आशिशित करें, आमीन